दोस्तों, welcome to Unacademy, India's largest learning platform. मैं Sumit Sarda यहाँ आपसे CA final financial reporting के बारे में बात करने वाला हूँ। बिफोर मूविंग अहेड, कुछ बातें जो मैं हर वीडियो के शुरुआत में बोलता हूँ। अगर आप एक रिपीट स्टूडेंट है, मतलब इससे पहले भी मेरे ये वीडियोस ऑफ Unacademy को फॉलो कर रहे हैं, तो ये वाला पार्ट आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि ये वही बातें बोलेंगे जो मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूँ कि प्लीज़ एक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दो अपना आ, मोबाइल से Unacademy का जो ऐप है आपके ऐप स्टोर से या फिर आपके यानी गूगल प्ले स्टोर या फिर आपका जो एप्पल स्टोर है वहां से इस ऐप को कीजिए डाउनलोड, इस ऐप को कीजिए इंस्टॉल। वहां पे जाइए CA final, CA final के अंदर प्लस कोर्स, इसमें Unacademy की सारी की सारी जितनी भी फैकल्टीज है उन सब के demo videos, important videos, course content related videos सभी कुछ वहां पे अवेलेबल है। अगर हम उसी में देखें तो अगर आप सब्सक्रिप्शन के लिए जाते हैं, मतलब अगर आपको फास्ट ट्रैक वीडियोस करने हैं, रिवीजन करना है, आपको रेगुलर वीडियोस करने हैं, तो उसका फीस स्ट्रक्चर वगैरह पूरा का पूरा डिफाइंड है। Fee structure is very less, आप यहाँ देख सकते हैं fee structure is very less compared to other academies, other individual teacher videos वगैरह जो भी का कुछ आप लेते हैं। प्लस the benefit is यहाँ पे आपको लाइव क्लास मिलेगी, ठीक है। ऑफलाइन भी ले सकते हैं, साथ ही साथ लाइव क्लासेस भी अवेलेबल है ताकि लाइव क्लास के साथ साथ आप डाउट्स को अपना क्लियर कर सकें। मोर ओवर अगर आप सुमित ca कोड यूज करते हैं तो इस फीस में आपको फर्दर टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल कुछ इस तरीके से मैं बता सकता हूं आप लोगों को इसका structure. Again the point will be same, please subscribe the channel and then let's start up with our content. तो आज का हमारा टॉपिक है Indian accounting standard one, presentation of financial statements. इस प्रेजेंटेशन में हम जिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट को कवर कर रहे हैं वो है Current और Non Current एसेट्स का, Current Non Current लायबिलिटीज का बाइफर्केशन की ये स्टैंडर्ड बाइफर्केशन कैसे कराता है। एक बात समझ लीजिए, एक बात अपने दिमाग में डाल दीजिए, जहन में डाल दीजिए कि इस कंसेप्ट पे, सिर्फ इस कंसेप्ट पे जो मैं दिखा रहा हूं, पिछले दो अटेम्प्ट्स में सोलह मार्क का क्वेश्चन आ चुका है। सोलह मार्क्स, यानी एक एनालिसिस दे देते हैं और बताते हैं बताओ ये एनालिसिस सही है या गलत, यानी उसमें Current Non Current के बाइफर्केशन वगैरह, यानी सिर्फ ये कंटेंट नहीं दूसरी भी बातें थी उसमें, पर मेन था current non current bifurcation. So that is why ये कंटेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है और इसे समझना आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी समझ बन जाता है। इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन प्रेजेंटेशन से डील करता है, ना केवल इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन इससे डील करता है। अगर हम कंपनीज एक्ट की बात करें तो कंपनीज एक्ट के अंदर में शेड्यूल थ्री डिवीजन टू भी इससे डील करता है। वैसे तो डिवीजन वन भी डील करता है, पर हमारा इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का इंपैक्ट है, Indian accounting standard is division two, division one है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, ठीक है, तो डिवीजन टू वो भी इससे डील करता है। तो ये बताता है कि भाई आप Current में क्या डालेंगे और Non Current में क्या डालेंगे। ना केवल वो आपको, मतलब बेसिकली डिवीजन टू बोले तो वहां पे बैलेंस शीट का फॉर्मेट है, पीएनएल का फॉर्मेट है, कैश फ्लो स्टेटमेंट है, statement of change in equity ये भी है।
पर वहां पे दिया गया है कि आप जब अपनी बैलेंस शीट बना रहे हैं तो बैलेंस शीट के आपके हमेशा दो टुकड़े रहेंगे, non current assets, current assets. Liability side के तीन टुकड़े रहेंगे, equity, non current liability, current liability. तो ये Current Non Current बाइफर्केशन कैसे होगा उसके बारे में बताया गया है। हम वो चीज को यहां पढ़ने की और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये स्प्लिट होगा तो होगा कैसे, ठीक है। इस स्प्लिट में उन्होंने बोला चार पॉइंट्स, अगर इन चारों में से कोई एक भी पॉइंट सेटिस्फाई हो गया ना, कोई एक भी, तो वो Current एसेट है। चारों में से कोई एक भी पॉइंट सेटिस्फाई हो गया तो वो Current एसेट है। पर अगर एक भी नहीं हुआ, यानी चारों में से कोई भी नहीं हुआ, so classify it as non current asset. So non current का डेफिनेशन नहीं है, anything that is not current is non current, but current का डेफिनेशन है ये चार पॉइंट्स। तो देखते हैं सबसे पहला point, it expects to realise the asset, realise the asset और इंटेंड्स टू सेल और consume it in the normal operating cycle. तीन वर्ड्स यूज हुए हैं, या तो हम एसेट को रियलाइज कर लेंगे, या तो हम एसेट को बेच देंगे, या फिर हम उसे कंज्यूम कर लेंगे in its normal operating cycle. हर चीज की अपनी एक नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल होती है, बराबर। तो ये उस नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल की बात कर रहा है। चलिए आइए देखते हैं हम किसकी बात करते हैं। हम रियलाइज किसे करते हैं, पहले तो आप मुझे ये बताइए, हम रियलाइज किसे करते हैं। हम रियलाइज करते हैं डेटर्स को, बराबर। हम रियलाइज करते हैं लोन्स एंड एडवांसेस को, बराबर। हम रियलाइज करते हैं किसी भी तरह का कोई पैसा अगर हमें मिलने वाला है किसी चीज के थ्रू, ठीक है। तो हम रियलाइज करते हैं इन्वेस्टमेंट्स को भी based on their maturity dates, या फिर डिविडेंड मिलने वाला है या इंटरेस्ट मिलने वाला है, जो भी चीजें मिलने वाली है ये रियलाइज की जाती है। सेल क्या करते हैं हम? सेल करते हैं फिनिश गुड्स। वहां सेल वर्ड यूज हुआ है in the ordinary course of business, remember this, कहां पे यूज हुआ है? In ordinary course of business. फिर उसके बाद में ये तो हो गया आपका सेल। दूसरा वाला आता है आपका कंज्यूम। कंज्यूम हम क्या करते हैं? कंज्यूम हम करते हैं रॉ मटेरियल, कंज्यूम हम करते हैं टूल्स, कंज्यूम हम करते हैं स्पेयर्स, ठीक है। इन सभी को, इन सभी को अगर आप नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के दौरान रियलाइज कर लेते हैं, so they are considered to be, they are considered to be current assets, ठीक है। तो नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल क्या होता है? अब हर बिजनेस का अपना एक साइकिल होता है। नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल जैसा कि आप लोगों ने इंटर में एफएम में पढ़ा होगा, इंटर में एफएम में कि डेटर्स प्लस, आ, आपका इन्वेंटरी यानी कन्वर्जन टाइम, एक तो होता है प्रोडक्ट को रेडी करने का टाइम यानी वो कन्वर्जन टाइम प्लस उसका स्टोरेज टाइम प्लस डेटर्स से मिलने वाला पैसा, इस पूरे साइकिल को बोलते हैं ऑपरेटिंग साइकिल, बराबर। यानी मेरे जेब से पैसा गया से लेके मेरे पास पैसा वापस आया, इस पूरी चक्री को कितना समय लगता है, यानी मैंने किसी चीज के लिए पैसा दिया और उसी चीज से मुझे वापस पैसा आया, इस पूरी चीज को कितनी, कितना समय लगता है। फॉर एग्जाम्पल सपोज कीजिए मेरी मोबाइल की दुकान है, मोबाइल की दुकान है, मैंने एक मोबाइल खरीदा, दस हजार रुपए का मैंने मोबाइल खरीदा, दस हजार रुपए, तो मेरे जेब से दस हजार रुपए चले गए। अब ये मोबाइल मेरे यहाँ पड़ा है, ग्राहक अगले ही दिन आएगा इसकी तो कोई गारंटी नहीं है, मतलब कोई एश्योरिटी नहीं है कि यार अगले ही दिन आके कस्टमर प्रोडक्ट को उठा के लेके चला जाएगा। तो कस्टमर मेरे पास आया, देखा, उसे मोबाइल नहीं जमा, फिर अगले दिन कोई कस्टमर आया, उसके अगले दिन कोई कस्टमर आया, ऐसे कई बार कस्टमर्स आए। फाइनली एक कस्टमर आया, कस्टमर आया, मोबाइल उसे पसंद आया, उसने लिया, मुझे ग्यारह हजार रुपए दे दिया। सपोज कीजिए कि वो आठ दिन बाद आया, तो मेरे लिए मेरा ऑपरेटिंग साइकिल आठ दिन का हो गया। अब सपोज कीजिए मेरे ऐसे कई सारे कस्टमर्स हैं जो मुझसे क्रेडिट पे मोबाइल लेके चले जाते हैं, क्रेडिट बेसिस पे कि हाँ बाद में पैसे भेज दूंगा। तो मोबाइल लेके गया वो एक हफ्ते बाद, और एक हफ्ते बाद जब वो मोबाइल लेके गया उसके एक महीने बाद उसने मुझे पेमेंट दिया। तो मेरे लिए मेरा ऑपरेटिंग साइकिल हो गया ये seven days plus thirty days, thirty seven days. Clear है यहां तक के? तो ये हो गया एक ऑपरेटिंग साइकिल का कंसेप्ट। अगर कोई भी चीज ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर रियलाइज हो जाए तो Current, ऑपरेटिंग साइकिल के बाहर रियलाइज हो जाए तो Non Current. जनरली आप डेटर्स को उतना ही समय देते हो जितना मार्केट में सभी लोग देते हैं, आप कोई स्पेशल नहीं हो। कोई भी बंदा जब मार्केट में बिजनेस करता है तो हर एक जन को उतना ही क्रेडिट पीरियड देता है जितना दूसरे देते हैं। दूसरे भी उस बिजनेस में दो महीने का क्रेडिट पीरियड दे रहे हैं तो हम भी दो महीने का क्रेडिट पीरियड देंगे। प्लाईवुड के बिजनेस में अगर सब लोग तीन महीने का क्रेडिट देते हैं तो आप भी तीन महीने दोगे, आपको स्पेशल तो हो नहीं जैसे दो महीने में पैसे मिल जाए। या फिर आप ज्यादा क्रेडिट देना भी नहीं प्रेफर करोगे क्योंकि उससे रिस्क बढ़ जाता होगा। कुछ तो रीजन होगा ना कि सब लोग तीन महीने का क्रेडिट फॉलो करते हैं, बराबर है। तो ऐसी हर बिजनेस का ऑपरेटिंग साइकिल में देखा जाए तो डेटर्स का पीरियड डिफाइंड है, प्रोडक्ट को बनाने का भी टाइम पीरियड डिफाइंड है। तो रॉ मटेरियल जनरली जब कोई खरीदता है तो उसे ओवर the period जितना उसका साइकिल है उतने में कंज्यूम कर ही लेता है। मतलब आप समझिए, मैं, मुझे अगर कोई चीज बनानी है, अगर मुझे एक कैलकुलेटर ही बनाना है सपोज कीजिए, तो कैलकुलेटर बनाने के लिए मुझे दिखता है अंदर कुछ इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स है, बराबर है, तो वो इलेक्ट्रॉनिक चिप्स वगैरह सब कुछ खरीदने रहेंगे, प्लास्टिक बॉडी है, ये सब चीजें लगेगी और फाइनली मैं उसे असेंबल करूंगा, तो that is my raw material. आप मुझे बताओ, क्या मेरा साल भर में जितने भी कैलकुलेटर बिकने वाले होंगे साल भर में, क्या मैं सारे के सारे पहले ही दिन खरीद लूंगा? ऑब्वियसली मैं पहले ही दिन नहीं खरीदूंगा, ये इलॉजिकल बातें हो गई, बराबर है, नहीं खरीदने वाला कोई नहीं खरीदता है। तो ये जितने भी, अ, चीजें जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूं, ये सारी की सारी आप उतनी ही खरीदोगे जितनी आप आने वाले समय में बना के बेच सको। जैसे मुझे लगता है कि आने वाले एक महीने में मैं दस हजार कैलकुलेटर बेच दूंगा, तो दस हजार कैलकुलेटर के लिए कितना रॉ मटेरियल लगेगा, अपन उतना ही रॉ मटेरियल खरीदेंगे ना यार, उससे ज्यादा रॉ मटेरियल क्यों खरीदेंगे? इलॉजिकल बात हो गई, उससे ज्यादा खरीदना, बराबर। तो वो रॉ मटेरियल हम खरीदते हैं, खरीदते ही कंज्यूम नहीं हो जाता, कुछ समय वेयर हाउस में पड़ा रहता है, फिर हम लोग उसे प्रोडक्शन साइकिल पे लाते हैं। प्रोडक्शन हो सकता है कि प्रोडक्शन की साइकिल एक हफ्ते की हो, हो सकता है एक ही घंटे की हो, हो सकता है एक स-, हफ्ते की हो, कुछ भी हो सकता है ना। जैसे एक कार है, एक कार एक घंटे में तो नहीं बन जाएगी, टाइम लगता है एक कार को तैयार होने के लिए, बराबर है। तो वो ऑपरेटिंग साइकिल आ गया, वो ऑपरेटिंग साइकिल फिर पूरी की पूरी उसमें, अ, में ऐड हो गई। फिर उसके बाद में क्या हुआ, आपका फाइनल प्रोडक्ट बना, अब वो बन के तैयार है और कस्टमर बाहर खड़ा है क्या, हाँ भाई मेरे को खरीदना है, दे दो दे दो। ऑब्वियसली नहीं, ऐसा नहीं होता। तो कस्टमर बाहर खड़ा नहीं है बॉस, मैं आपको ये बोल रहा हूं, कस्टमर ऐसा बैठा नहीं है कि बस आप तो उसको दे दो ये प्रोडक्ट, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मैं आपको ये बात समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि कुछ समय वो वेयरहाउस में पड़ा रहेगा, फिर फाइनली जाएगा कस्टमर एंड पे, फिर कस्टमर आपसे क्रेडिट मांगेगा। तो नॉर्मली ये जितनी भी चीजें हैं ना, ये सब एक नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर का ही पार्ट होती है, इसीलिए ये Current ही होती है। रेयरली ऐसा कुछ होगा कि इनमें से कोई चीज Non Current निकल जाए। कोई ऐसा कस्टमर हो सकता है जिसे हम स्पेशल प्रिविलेज दे रहे हैं, स्पेशल प्रिविलेज। तो वो स्पेशल प्रिविलेज वाला जो कस्टमर है, ऑब्वियस सी बात है कि उसको आप क्योंकि कुछ स्पेशल टाइम पीरियड दे रहे हो, क्योंकि वो आपसे शायद ज्यादा गुड्स खरीदता है या जो भी खरीदता है, तो वो ऑपरेटिंग साइकिल के बाहर निकल जाएगा, बराबर है। नॉर्मली सबको मैं चार महीने का टाइम देता हूं, उसको मैं छह महीने का टाइम दे रहा हूं, तो हो सकता है कि वो मेरे ऑपरेटिंग साइकिल के बाहर निकल जाए। May be, may be operating cycle अपना पांच महीने का है लेट से, जिसमें डेटर्स का क्रेडिट पीरियड चार महीने है, पॉसिबल है, पॉसिबल है चार महीने। मैं उसे छह महीने का टाइम दे रहा हूं, छह महीने, तो ऐसे में ये इस डेफिनेशन को सेटिस्फाई नहीं करता, तो तो Non Current हो गया, Non Current हो गया। आगे जाके हम एक और एक एक पॉइंट देखेंगे और इन दो पॉइंट्स को एक साथ लिंक करके समझेंगे। हमारी दूसरी दिक्कत है ये लोन्स एंड एडवांसेस और ये इन्वेस्टमेंट्स। जनरली हम जब किसी को लोन देते हैं तो जरूरी नहीं है कि ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर ही पैसा मिल जाए। फॉर एग्जाम्पल, मैंने मेरे ही किसी रिलेटिव को लोन दे दिया। अब कंपनीज तो नहीं दे सकती, पर एक बेसिक एग्जांपल से समझिए, मैंने अपने किसी रिलेटिव को लोन दे दिया और उसने बोला सर मैं बस सात महीने में आपको लौटा दूंगा, सात महीने में हंड्रेड परसेंट मैं आपको लौटा दूंगा, सात महीने। मेरे बिजनेस का ऑपरेटिंग साइकिल तीन ही महीने है, सिर्फ तीन महीने, तो तो Non Current हो गया। So now we need to understand these concepts also कि यार सात महीने में भी Non Current हो जाएगा क्या? We'll come down to that. Investments की कहानी भी कुछ वैसी होती है। जनरली आप डिबेंचर्स में इन्वेस्ट करते हैं तो उसकी मैच्योरिटी दो साल हो सकती है, तीन साल हो सकती है, दो महीने भी हो सकती है, बराबर है। तो क्या ये सभी अगर ऑपरेटिंग साइकिल के बाहर निकल गए तो क्या ये सब Non Current हो गए? अभी जैसे Sumit Sarda की बात करें तो Sumit Sarda is into education. अब एजुकेशन के अंदर में होता क्या है कि अपने जेब से खर्चा क्या होता है, अपने जेब से खर्चा होता है, पेन ड्राइव्स हो रहा है, रिकॉर्डिंग हो रही है, ये सारी की सारी चीजें। तो let's say कि रिकॉर्डिंग को पूरा कंप्लीट करने के लिए दो महीने लगते हैं, let's assume दो महीने का टाइम पीरियड लगता है। तो ये दो महीने हमारे रिकॉर्डिंग के, ये जो दो महीना हम लोगों को लग रहा है ना पूरा का पूरा रिकॉर्डिंग का, उसके बाद प्रोडक्ट रेडी हुआ, कस्टमर को सेल होगा, यानी स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के पास जाएगा। अब स्टूडेंट पैसा तो इमीडिएट देगा, तो क्रेडिट पीरियड वाला कंसेप्ट तो नहीं है, क्रेडिट पीरियड वाली तो कहानी ही नहीं है। तो ये जो दो महीने हैं उसके बाद में हो सकता है शायद एक महीना लगे सेल होने को, तो तीन महीने, तो मैं बोल सकता हूँ मेरा क्रेडिट पीरियड तीन महीने का है ना, ऑपरेटिंग साइकिल अपना तीन महीने का है, तीन महीने का, और मैंने कहीं पे तो भी अपने कुछ पैसे को इन्वेस्ट करके रखा है जो मुझे छह महीने बाद मिलने वाले हैं। कहानी आती है कि ये Current है या Non Current है, क्योंकि रियलाइज तो ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर नहीं हो रहा। कहानी समझ में आया? ठीक है। क्या ऑपरेटिंग साइकिल बारह महीने के ऊपर हो सकता है? Is it possible that operating cycle is more than twelve months? क्यों नहीं हो सकता? बिल्डर्स, infrastructure industries, capital goods, इन सभी के लिए तो 12 महीने के भी ऊपर का पीरियड होता है। आपको एक शिप खरीदना है, शिप, मैं छोटी सी एक नाव नहीं बोल रहा आपको, शिप बड़ी सारी क्रूज, उसको बनने के लिए, पूरा का पूरा शिप को बनने के लिए ऑलमोस्ट मिनिमम साइड में डेढ़ साल लगता है, मैक्सिमम की तो कोई लिमिट ही नहीं है। आप उसके अंदर क्या-क्या चीजें नहीं डालना चाहते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो भैया यहाँ तो सिर्फ चीज को रेडी होने के लिए इतना टाइम लग रहा है, तो सोचो वो तो उसका सिर्फ कन्वर्जन पीरियड हुआ, रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में conversion period. So that is a part of operating cycle. Operating cycle can be more than 12 months. Yes, समझ में आया? इसी के साथ हमको जो दूसरा पॉइंट पढ़ना है वो साथ साथ में हम लोग देख लेते हैं। Expected to realise within 12 months after the reporting period. कितने समय में? 12 महीने में रिपोर्टिंग डेट के बाद। अब इन दो चीजों को मैं एक साथ कनेक्ट करके आपको समझाने की कोशिश करता हूं। Let's say the operating cycle is 7 months. Let's say operating cycle is 7 months, ठीक है। तो इसमें आपका इन्वेंट्री का कन्वर्जन पीरियड, डेटर्स पीरियड वगैरह सब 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 कुछ आ गया। अब देखिए मैं डेटर को 8 महीने का पीरियड देता हूं, या मैं आपके सामने एक डेट लिखता हूं 31 मार्च 2020। Let's say ये हमारी रिपोर्टिंग डेट है, ये हमारी रिपोर्टिंग डेट है। इस दिन मेरा एक स्पेशल डेटर है, स्पेशल डेटर है केस 1। पहले एक सादा डेटर ले लेते हैं, 6 महीने में मुझे पेमेंट दे देगा, तो ये Current है या Non Current? सिंपल कहानी है, ये Current है क्योंकि ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर अंदर है। केस 2, वो मुझे पैसे देगा 8 महीने में, 8 महीने में, रिपोर्टिंग डेट से बोल रहा हूं मैं, मैंने उसको पहले कितना पीरियड दिया वो नहीं बोल रहा मैं आपको, रिपोर्टिंग डेट से 31 मार्च 2020 को वो बोलता है इस दिन से मैं 8 महीने बाद तुमको पेमेंट दूँगा। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 30 नवंबर मैं तुमको पैसे दे दूँगा। कहानी समझ गए पूरी की पूरी, ठीक है। तो 30 नवंबर को पैसे देने की बात हुई है। यहां पे ऑपरेटिंग साइकिल के ऊपर चले गए आप, Current है या Non Current? तो अपन पहले पॉइंट में बोलेंगे तो Non Current. पर मैंने आपको कहा कोई भी एक पॉइंट सेटिस्फाई हो जाए ना तो उसको हम लोग Current डिफाइन कर लेंगे। अब चलो वो तीसरा वाला पॉइंट देखो, expected to realise, expected to realise within 12 months from reporting date. Reporting date है 31 मार्च 2020, तो इस दिन से अगर मैं आपको बोलूं तो 12 महीने के अंदर अंदर 8 महीने is less than 12 months, ये पैसा मुझे मिलने वाला है, इसीलिए ये हो गया Current. यहां वाला Current हुआ था पहले पॉइंट के कारण, यहां वाला Current हो रहा है तीसरे पॉइंट के कारण। क्लियर है यहां तक क्या? ठीक है, पॉइंट नंबर आगे बढ़ते हैं, केस 3। उस दिन से वो बोलता है कि मैं 13 महीने के बाद पैसे दूँगा, तो पहला point operating cycle not satisfied, दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट 12 महीने not satisfied, since both are not satisfied it is Non Current. Clear कहानी। केस 4, वो मेरा डेटर बना कब? फर्स्ट जनवरी 2020। कब बना वो मेरा डेटर? फर्स्ट जनवरी 2020। और इस दिन उसने मुझे बोला कि सर मैं आपको 13 महीने बाद पैसे दूंगा। इस दिन उसने मुझे बोला, इस दिन से 13 महीने बाद वो मुझे पैसे देगा। इस दिन से 13 महीने बाद यानी कि, इस दिन से 13 महीने बाद यानी कि 31 जनवरी 2021, 31 जनवरी 2021 को वो मुझे पेमेंट देगा। समझ गए? Current या Non Current, ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर नहीं है, Non Current. 12 महीने वाला कंसेप्ट समझो। अगर आपने बोल दिया सर 12 महीने वाले में भी Non Current, मतलब आप अभी तक के इस कंसेप्ट को समझे ही नहीं हो। इस कंसेप्ट को समझने की कोशिश करो, वहां वर्ड यूज हुआ है रिपोर्टिंग डेट। ये जिस दिन मेरा डेटर बना उस दिन का मेरा रिपोर्टिंग डेट क्या है? उस दिन का मेरा रिपोर्टिंग डेट है 31 मार्च 2020। 31 मार्च 2020, रेड पेन में लिखता हूं मैं, 31 मार्च 2020, which is normally our reporting date. RD यानी रिपोर्टिंग डेट लिख रहा हूं मैं। बैलेंस पीरियड कितना है इस दिन का? आपका बैलेंस पीरियड दिख रहा है मुझे करीब करीब 10 महीने, 10 महीने देख लीजिए, 31 मार्च तक के, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, पूरा 10 महीने बराबर है। तो 10 महीने हो गया, इसका मतलब ये क्या हो गया? ये Current हो गया एज पर थर्ड पॉइंट। वो कंसेप्ट, वो पॉइंट मैं आपके सामने क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। So this was the meaning of the second point, but remember second point is only talking about the word realize. Only word is realize. Debtors cover हुए, लोन्स एंड एडवांसेस कवर हुए, um, हमारा वो जो इन्वेस्टमेंट्स कवर हुए, यानी किसी भी चीज का पेमेंट आने वाले 12 महीने के अंदर अंदर मिलने वाला है तो Current, नहीं तो वो Non Current हो जाएगा। क्लियर है यहां तक क्या? ठीक है। अब ये Current Non Current split क्यों जरूरी है, आगे जाके हम कई सारे स्टैंडर्ड्स में देखेंगे। Generally Non Current financial assets and liabilities, financial assets and liabilities पे डिस्काउंटिंग का कंसेप्ट लगता है और Current पे नहीं लगता, Current पे नहीं लगता। तो that is why this Current Non Current bifurcation is very very important, क्योंकि डिस्काउंटिंग से पूरी की पूरी कहानी बदल जाती है। ठीक है, प्रेजेंटेशन पैटर्न आप लोगों का पूरे तरीके से चेंज हो जाता है। The words, the words intends to sell और कंज्यूम मेंशन नहीं है थर्ड वाले पॉइंट में। इंटेंड्स टू सेल और कंज्यूम थर्ड वाले पॉइंट के अंदर में नहीं कवर्ड है। So let's talk about consume. मैंने रॉ मटेरियल खरीदा। अच्छा रुको, ऊपर वाले में मैं आपको कुछ फर्दर पॉइंट्स देता हूं।
हम एक और एग्जांपल देखेंगे। अच्छा, मैं हर वीडियो में बोलता हूं, इस वीडियो में भी बोल देता हूं, जो लिखा रहा हूं ना लिख लो, क्योंकि सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करूंगा, कोई भी फालतू पॉइंट्स आप लोगों के साथ में कवर नहीं करने वाला हूं वीडियोस के अंदर में। तो जितने एग्जाम्पल दे रहा हूं they are very very important from exam point of view, तो सारे के सारे एग्जाम्पल्स अच्छे से लिख लीजिएगा। Let's move ahead. हमारे दूसरे एग्जाम्पल में ऑपरेटिंग साइकिल है हमारा 15 मंथ्स का। ऑपरेटिंग साइकिल कितना है हमारा? 15 मंथ्स का हमारा ऑपरेटिंग साइकिल है। तो हम लोग देखते हैं केस 1, जिसमें हमारा डेटर जो है वो हमें 13 महीने में पैसे देगा। वो हमें कितने महीने में पैसे देगा? 13 महीने में। ये क्या हो गया? Current. ये क्यों Current हो गया? As per point number 1 operating cycle के अंदर है इसीलिए Current. ठीक है। केस 2, डेटर हमें 16 महीने में पैसे देगा। 16 महीने में फ्रॉम रिपोर्टिंग डेट, कौन से दिन से? रिपोर्टिंग डेट से 16 महीने के अंदर अंदर वो हमें पैसे देगा। ये क्या हो गया? ये Non Current हो गया, ये Non Current हो गया। क्लियर है यहां तक के? केस 3, 1 जनवरी 2020 को हमारे डेटर ने हमको बोला कि भैया मैं तुमको 16 महीने के अंदर अंदर पेमेंट दूंगा, मैं तुम्हें 16 महीने के अंदर अंदर पेमेंट दूंगा। यानी अगर मैं यहाँ पे डेट निकालने की कोशिश करूं, अगर मैं यहाँ पे डेट निकालने की कोशिश करूं 16 महीने, तो जनवरी से लेकर दिसंबर तक के 12 महीने हो गए, फिर उसके बाद जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, वो हमको पैसे देगा 30 अप्रैल 2020। कब पैसे देगा? 30 अप्रैल 2021, 30 अप्रैल 2021। अब हमें देखना है रिपोर्टिंग डेट 31 मार्च 2020 के पॉइंट ऑफ व्यू से। 12 months from reporting date, condition not satisfied. 12 months from reporting date, 30 अप्रैल को पैसा देगा, कंडीशन नॉट सेटिस्फाइड। वापस आइए यहां पे, expects to realise the asset, expects to realise the asset और इंटेंड्स टू सेल और कंज्यूम इट, तो हम तो रियलाइज पे है in its normal operating cycle. क्या आप ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर अंदर रियलाइज कर देंगे? तो अब मुझे ये जो ऑपरेटिंग साइकिल का जो वर्ड यूज हुआ है ना, वर्ड, क्योंकि अगर मैं 31 मार्च से देखूं तो 31 मार्च से 13 महीने हैं, 31 मार्च से 13 महीने ही बचे हैं, 3 महीने हो गए, जैन फेब मार्च हो गया है, 13 महीने बाद पेमेंट मिल जाएगा। अब मुझे पहला वाला पॉइंट कौन से दिन से यूज करना है? Do I have to check it from reporting date और फ्रॉम द डेट वो मेरा डेटर बना, फ्रॉम द डेट वो मेरा डेटर बना। नाउ द पॉइंट इज, मैं इसे Non Current क्लासिफाई करूंगा। क्यों? जो पहला पॉइंट है वो उस दिन से देखा जाता है जिस दिन सामने वाला मेरा डेटर बना, पहला वाला पॉइंट। और तीसरा पॉइंट देखा जाता है रिपोर्टिंग डेट पे, क्योंकि वहां पे वर्ड स्पेसिफिकली यूज हुए हैं 12 months after the reporting date. ऐसा कोई भी वर्ड पहले वाले पॉइंट में यूज नहीं हुआ है। ठीक है, समझ में आ रहा है यहां तक के? सो ऑन दिस बेसिस, इस कंसेप्ट पे मैं आप लोगों को बोलूंगा कि this is Non Current, this is Non Current. ठीक है, अगर आप मॉड्यूल में देख रहे हैं तो यहां पे देखिए, फ्रॉम डेट ऑफ becoming debtor, for example, एक डेटर एक एग्जांपल के जैसा हो जाएगा, from the date of becoming a debtor, ताकि and not reporting date, and not reporting date, reporting date सिर्फ यहां पे वर्ड यूज हुआ है, ठीक है। I hope यहां तक के पूरा का पूरा क्लियर होगा, ठीक है। So this is Non Current. मैं हर पॉसिबल एग्जांपल कवर करना चाहता हूं ताकि आप लोगों को ये सारे के सारे कंसेप्ट्स अच्छे से दिमाग में बैठ जाए। अब देखिए कंजम्पशन वर्ड की अगर मैं बात करूं तो वो 12 मंथ्स वाले कंसेप्ट में नहीं है। अब देखिए क्या समझाना चाहता हूं मैं आपको इस कंजम्पशन वर्ड से। कंजम्पशन वर्ड के अंदर में आया रॉ मटेरियल, कंजम्पशन वर्ड के इसमें आया टूल्स, कंजम्पशन वर्ड में आया स्पेस। सेल वर्ड के बारे में मैं बात नहीं कर रहा, सेल वर्ड भी वहां पे नहीं था दूसरे 12 मंथ्स वाले में, पर उसके लिए हमें एक दूसरा पॉइंट कवर करना है, इसीलिए मैं उसकी बात नहीं कर रहा। हम इन तीन चीजों की बात कर रहे हैं। अब देखिए ऑपरेटिंग साइकिल है सपोज कीजिए 8 महीने, ऑपरेटिंग साइकिल कितना है 8 महीने, और जो रॉ मटेरियल है, रॉ मटेरियल इसका कंजम्पशन 7 महीने में हो जाएगा, तो वो हो गया Current, सिंपल कहानी। केस 2, इसका कंजम्पशन 9 महीने में होगा, तो अब ये Current है या Non Current. 12 मंथ वाला कंसेप्ट इसको एप्लीकेबल नहीं हुआ क्योंकि वहां वर्ड सिर्फ रियलाइज यूज हुआ और कंजम्पशन वो चीज होती है रॉ मटेरियल जो हम बेचने के लिए नहीं लेते, वो बेचने के लिए नहीं है तो उससे कुछ रियलाइज नहीं हो सकता, वो सिर्फ कंज्यूम हो सकता है। क्योंकि वो सिर्फ कंज्यूम हो सकता है तो ऐसे में 9 मंथ्स की अगर मैं कहानी बोलूं तो ये तो Non Current हो गया। तो देखा जाए तो yes this is Non Current, it does not fall, it does not fall in point three. मैंने कई लोगों से कई बार कई सेमिनार्स में सुना है कि क्योंकि आप एक बैलेंस शीट का अगर फॉर्मेट देखेंगे तो उसमें जो रॉ मटेरियल है इन्वेंट्री वो सिर्फ Current में दिया गया है, Non Current में दिया ही नहीं है, तो इसीलिए वो कभी वहां नहीं आ सकता। हम अगर थोड़ा बहुत मटेरियलिटी लगाएं, थोड़ा बहुत सब्सटेंस ओवर फॉर्म लगाएं, मटेरियलिटी को साइड में रखिए, सब्सटेंस ओवर फॉर्म लगाएं, तो सब्सटेंस ओवर फॉर्म के हिसाब से हाँ ठीक है, मैं इस केस में, ये 9 महीने वाले केस में उसको इन्वेंट्री में ही ले लेता हूँ, it is logical यार, 12 महीने के ऊपर भी कंज्यूम होने वाला होता तो ठीक है, यहाँ तो 12 महीने के अंदर ही कंज्यूम हो रहा है, तो मतलब just because it is more than operating cycle, ऐसे में अगर बाइफर्केशन करने जाऊं तो ऑडिटर का काम बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा and it will be of no sense. मतलब अपन रॉ मटेरियल के ऊपर डिस्काउंटिंग नहीं लगाते ना, it is a non financial asset, तो एज सच इसको Non Current में ले जाने का कोई सेंस नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है, so it is fine. But now coming down down to case 3, ये भी एक बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग केस हो जाएगा आप लोगों के लिए। यहां पे अगर मैं लिख देता हूं it is 14 months, 14 months, तो फिर क्या होगा? And let's say reporting date को ही इसका कंजम्पशन अभी एक्सपेक्टेड है कि 14 मंथ्स के बाद होगा और ऑपरेटिंग साइकिल is 7 months, मतलब आपने एक्सेस रॉ मटेरियल खरीद लिया है, मतलब इतना रॉ मटेरियल खरीद लिया है जिसका कंजम्पशन आपके नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल में तो होगा ही नहीं, उससे ऊपर भी होगा।
ऐसा कोई क्यों करता है? इसके दो रीजन है। एक, रॉ मटेरियल बहुत रेस्ट्रिक्टेड सप्लाई में है, दिक्कत है, पता नहीं आगे मिलेगा या नहीं मिलेगा, because of corona can can be one of the situations. या फिर ये रॉ मटेरियल नहीं है, ये टूल्स एंड स्पेयर्स है। टूल्स एंड स्पेयर्स तो हो सकता है ना जो तेरह महीने चौदह महीने में भी कंज्यूम हो, इमरजेंसी के लिए हम लोगों ने रख के रखे हैं। तो क्या इनको भी हम Current में डाल दें? ये बात ना इलॉजिकल होगी। Now try to understand, हम ये बाइफर्केशन क्यों कर रहे हैं? हम ये बाइफर्केशन कर रहे हैं from stakeholders point of view, stakeholders, shareholders, उनको बताना है हमको। तो अब देखो कोई चीज बारह महीने के अंदर अंदर कंज्यूम हो जाएगी तो ठीक है, हम इतना माइंड नहीं करते, मतलब शेयर होल्डर भी इतना माइंड नहीं करते, हम लोग इस कंसेप्ट के ऊपर चलते हैं। कंसेप्ट है materiality, anything that is material needs to be reported, if it is immaterial don't report it. तो मतलब बारह महीने के अंदर तक तो ठीक है यार इमटेरियल है, बट बारह महीने के ऊपर है, मतलब normal operating cycle is seven months और मैं डबल ऑपरेटिंग साइकिल तक का प्रोडक्ट रख के रखा हूं, तो इसे भी Current के अंदर दिखाना तो यार गलत होगा, क्योंकि देखा जाए तो थर्ड पॉइंट में बैठता नहीं ट्वेल्व मंथ्स वाला, फिर भी उससे ज्यादा है, फर्स्ट पॉइंट से तो डबल है, तो क्या इसे भी Current में डाल देना मतलब is this correct? This is wrong. मैंने कई सारी जगहों पे, इनफैक्ट मैं खुद जो बैलेंस शीट्स बनाता हूं इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की, उसमें भी इस पॉइंट के ऊपर मेरा हमेशा टेक यही रहता है, there is a head other Non Current assets, जो फाइनेंशियल नहीं है, अदर Non Current एसेट्स, मैं इसे वहां दिखाने बोलता हूं और उसके ऊपर मैं एक्सप्लेनेशन देता हूं, डिस्क्लोजर देता हूं। क्यों? शेयर होल्डर को ये जानने का हक है कि भैया तुमने रॉ मटेरियल ऑपरेटिंग साइकिल के ऊपर क्यों रखा है, if it is material difference, fourteen months is a material difference, double हो गया ना, क्यों रखा है? तो उसका एक्सप्लेनेशन वहां पे देते हैं, मे बी स्केर्सिटी होगी या कोई ऐसा रीजन होगा, इसीलिए हम लोगों ने रॉ मटेरियल को एक्सेस रख के रखा है। So that is the reason मैं वहां अदर Non Current एसेट्स के अंदर मैं डलवाता हूं। Now try to understand this, क्या एग्जाम में ये पूछा जाएगा? मुझे नहीं लगता, थर्ड वाला पॉइंट नहीं लगता, पर हाँ ऊपर के पॉइंट्स डेफिनेटली पूछे जा सकते हैं, ठीक है। So this is Non Current, this is Non Current, ठीक है। और very interesting question will be case four, कि हमने फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी को खरीदा, तब नौ महीने में हम रॉ मटेरियल को कंज्यूम करने वाले थे। इकतीस मार्च दो हज़ार बीस जो कि हमारी रिपोर्टिंग डेट है, उस दिन इसका जो पीरियड है बैलेंस पीरियड वो हो गया, देखो जैन फेब मार्च मैंने तीन महीने हटा दिए तो हो गया सिक्स मंथ्स, सिक्स मंथ्स। तो मैं इसे Current बोलूं या Non Current, क्योंकि थर्ड पॉइंट में तो आता नहीं, थर्ड पॉइंट में तो आता नहीं। एक बात हमेशा ध्यान में रखिए, हर रिपोर्टिंग डेट पे, हर रिपोर्टिंग डेट पे हम लोग एक Current Non Current बाइफर्केशन की बात करते हैं। मतलब किसी भी चीज को Current Non Current, हो सकता है एक रिपोर्टिंग डेट को Current हो, Non Current हो, अगले रिपोर्टिंग डेट को Current होगा, ये हम लोग हर रिपोर्टिंग डेट पे चेक करते हैं। अब अगर मैं इस रॉ मटेरियल की बात करूं तो मैं रिपोर्टिंग डेट को ऑडिटर जाके पूछेगा, बाय डेट नहीं, वो रिपोर्टिंग डेट को सिर्फ पूछ रहा है कि भैया तुम ये कंज्यूम कितने समय में कर लोगे, तो बोले छह महीने, छह महीने। अब जब ऑडिटर यहां पे चेक कर रहा है तो ऑडिटर उस दिन ऑपरेटिंग साइकिल को चेक कर रहा है, मैं पिछले पॉइंट से कवर करूं तो मैं बोलूंगा ये Non Current है, but it becomes a bit illogical from the point of view of consumption, क्योंकि कंज्यूम कितने दिनों में होगा ये मैं रिपोर्टिंग डेट से चेक करूंगा और इसीलिए मैं इसे Current बोल दूंगा, not from the date of purchase. Realisation की बात अलग थी, रियलाइजेशन की बात अलग थी क्योंकि वहां थर्ड और फर्स्ट पॉइंट क्लैश हो रहे थे। यहाँ थर्ड और फर्स्ट पॉइंट क्लैश नहीं हो रहे, यहाँ फर्स्ट पॉइंट इंडिपेंडेंट है। ये पॉइंट को लेके बहुत सारे स्टूडेंट्स के अंदर बहुत ज्यादा क्वेरी होता है, नहीं सर ऐसा नहीं हो सकता, आप दो चीजों को अलग अलग एक्सप्लेनेशन लगा रहे हो, एक ऑन the date वो डेटर बना तब लगा रहे हो, यहाँ कंजम्पशन की डेट पे देख के रिपोर्टिंग डेट देख रहे हो। सर यहाँ कौन सा रिपोर्टिंग डेट की बात बोली गई है? नहीं बोली गई है। पर मैं रिपोर्टिंग डेट को ये चेक कर रहा हूं कि भैया मैं आने वाले कितने समय में इसे कंज्यूम कर लूंगा, कंजम्पशन कितने समय में होगा ये आप कब चेक कर रहे हो, खरीदने के दिन चेक कर रहे हो या 31 मार्च को चेक कर रहे हो? जब मैंने रॉ मटेरियल खरीदा तब तो इंटेंशन ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर ही कंज्यूम करने का होगा, सोच के देखो। अब मैं ऑडिटर 31 मार्च को आके यही पूछूंगा ना, भैया ये जो पड़ा है स्टॉक ही कितने दिनों में कंज्यूम हो जाएगा, तो सामने वाला बताएगा मेरे को सर इतने दिनों में कंज्यूम हो जाएगा। तो मैं ये क्यों देखूं कि तुमने खरीदा था उस दिन से कितना समय हो गया, मैं तो रिपोर्टिंग डेट के दिन ही चेक करूंगा ना, क्योंकि हो सकता है उस समय वो Non Current हो, आज उसे रिक्लासीफाई करने का समय आ गया है, तब तो ये रिक्लासिफिकेशन में चला जाएगा। क्लियर है कंसेप्ट? इसीलिए मैं यहां पे इसे Current बोलता हूं। Remember this, write this down. ये जो थर्ड और फोर्थ पॉइंट है इसके ऊपर बहुत ज्यादा आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, बट don't worry, exam में तो ये दो चीजें नहीं पूछेंगे। प्रोफेशनली अगर आप इस पे आर्ग्यू करना चाहते हैं डेफिनेटली मुझसे आर्ग्यू कीजिए, कई सारी बातें रहेगी जो मैं आप लोगों के साथ इससे रिलेटेड और भी शेयर कर सकता हूँ, but case one case two definitely exam point of view से आप लोगों ने याद रखना चाहिए। अब तक के हमने सिर्फ ये Current Non Current के दो पॉइंट्स के ऊपर में डिस्कशन किया है, अभी भी हमारे और दो पॉइंट्स बचे। तो अब हम बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। In fact B holds the asset primarily for the purpose of trading. Anything that is held primarily for trading. ये तो भैया पहले ही दिन से आपकी इन्वेंट्री है, मतलब सॉरी Current है, पहले ही दिन से Current है, ठीक है। यानी मैंने यहाँ पे आप लोगों को बोला था, मैंने फिनिश गुड्स नहीं लिखा है। Anything that is held to be sold ordinarily in the ordinary course of business, sell for trading purpose, ये हमेशा Current होता है, ठीक है। एक बात ध्यान रखिए, फिनिश गुड्स अगर सेल के लिए रेडीली अवेलेबल है तो वो आपका Current होगा। जनरली डब्ल्यू आई पी भी Current ही होता है, पर बहुत बार आप प्रोडक्शन हॉल्ट कर देते हैं, इन that case हो सकता है कि वो Non Current हो जाए, डिपेंडिंग ऑन प्रोडक्शन वापस स्टार्ट कब होगा, ठीक है। कुछ फिनिश गुड्स ऐसे होते हैं जो इमीडिएटली हम लोग सेल के लिए नहीं देना चाहते। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक ये बहुत कॉमन पॉइंट देखा है और ये मैंने खुद फेस किया है, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। एक टाउनशिप थी, टाउनशिप, तो टाउनशिप जब बिल्ड हो रही थी तो टाउनशिप का ऑफिस उसी में के वो जो पूरी की पूरी बिल्ड हो रही थी उसके एक फ्लोर पे बनाया गया था। मतलब एक पर्टिकुलर बिल्डिंग थी जो पूरी की पूरी रेडी थी और उसके एक फ्लोर के ऊपर पूरा का पूरा ऑफिस बनाने की बात हुई, ठीक है, समझ गए।
अब ये जो फ्लोर है जिसके ऊपर ऑफिस बनाने की बात की गई है, ये फ्लोर वैसे तो एक रेडी फ्लैट है, उनका प्लान था कि बाद में जब हमारा पूरा का पूरा टाउनशिप रेडी हो जाएगा हम इसे वकेट करके इसे भी सेल कर देंगे। So now the flat is ready, it is converted into finish goods but being used as an office for administrative purposes. बाद में जाके इसे भी बेचना है, बस तब तक के लिए हमारा एडमिन पर्पस के लिए हमारा ऑफिस है। और एक वो डेमो फ्लैट होता है, बराबर, डेमो फ्लैट यानी लोगों को दिखाने के लिए एक फ्लैट बना के रखते हैं, तो even that is not available for sale. तो ये जो दो है ये भी है तो इन्वेंट्री, पर immediately readily available for sale नहीं है। सवाल आया कि इनको Current स्प्लिट करना है या Non Current. The wordings are very clear. Asset held primarily for the purpose of trading. Is this held for trading? क्या मैं बोल सकता हूं कि ये ट्रेडिंग के लिए है? बोले ये आज नहीं है, इस रिपोर्टिंग डेट को ये ट्रेडिंग के लिए होल्ड नहीं है, ये आगे जाके हो सकता है। तो जिस दिन मैंने इसे, मतलब जिस दिन मैं चेक कर रहा हूं, क्या उस दिन ये ट्रेडिंग के लिए अवेलेबल है? If no, if not available, तो मैं इसे Current क्लासीफाई यानी Current Non Current क्लासिफिकेशन के लिए बी पॉइंट की हेल्प नहीं ले सकता। So I will have to use A point, I have to use A point. C point तो आया नहीं ना, रियलाइज नहीं हो सकता उससे कुछ भी, तो ए पॉइंट ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर है तो ठीक, नहीं है तो Non Current. तो हमने उस ऑफिस को भली इन्वेंट्री पार्ट पूरा का पूरा Non Current में डाल दिया था, other Non Current assets part. Okay, अब आप में से कई लोग बोलेंगे सर उस पर डेप्रीसिएशन मिलेगा क्या, क्योंकि ऑफिस यूज हो रहा है, तो it is like an office building and other aspects. वो सब चीजें देखिए इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के पॉइंट से मत जाइए, आप इनकम टैक्स को मिक्स कर देंगे इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के साथ। इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की बात करूं तो उस पर कोई डेप्रीसिएशन का फंडा नहीं है। Ultimately it is inventory but it is not held immediately for sale purpose. ठीक है, चलिए, तो ये हुए हमारे पहले तीन पॉइंट्स। एक हमारा रियलाइजेशन से रिलेटेड, कंजम्पशन से related, asset held primarily for the purpose of trading. इनमें से किसी भी पॉइंट के अंदर में हमारे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट नहीं आते, that is why they are always classified as Non Current. Intangible assets नहीं आते, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टीज नहीं आती, since they are not covered under any of the points, that is why they are all classified as non-current assets. बाकी सब के लिए Current Non Current बाइफर्केशन की बात होती है। ठीक है, एक क्वेश्चन जो इंस्टीट्यूट बहुत कॉमनली पूछता है, पांच लाख रुपए का टर्म लोन है, पांच लाख रुपए का टर्म लोन है, वन लाख पर एनम का आपको पेमेंट करना है। ठीक है, ये लोन आपने लिया था इकतीस मार्च दो हज़ार या एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को। अज्यूमिंग कि आपने इकतीस मार्च दो हज़ार बीस को आपका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे कर दिया होगा, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे कर दिया होगा, तो लोन अब बचा है चार लाख रुपए का, बराबर है। लोन कितने का बचा है आपका? लोन बचा है आप लोगों का चार लाख रुपए का। अब इस चार लाख रुपए के हम लोग करेंगे दो स्प्लिट्स। इसमें से वन लाख रुपीस में इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को पे करना है मुझे, और जो तीन लाख रुपए हैं वो उससे लेट पे करेंगे। तो पहला वाला पॉइंट तो ऑपरेटिंग साइकिल वो भी लिख देता हूं ना मैं यहाँ पे सेवन मंथ्स। तो पहला वाला पॉइंट तो जाने दो ऑपरेटिंग साइकिल, तीसरे पॉइंट पे आ जाते हैं। तीसरा पॉइंट, तीसरा point anything that is due within twelve months from the reporting date. ये चार लाख रुपए में से एक लाख तो बारह महीने के अंदर अंदर ड्यू है, चार लाख में से एक लाख रुपए तो बारह महीने के अंदर अंदर ड्यू है, इसलिए मैं इसको Current बोल दूंगा और बाकी का Non Current। नेक्स्ट ईयर क्या होगा? नेक्स्ट ईयर ये एक लाख पे हो जाएंगे, तीन लाख में से एक lakh Current, दो lakh Non Current. Sir practically कोई पेमेंट अगर एक साल में होने वाला है तो जरूरी थोड़ी इकतीस मार्च को पेमेंट होगा, एक अप्रैल दो अप्रैल आने वाले एक हफ्ते में भी हो सकता है। जनरली लोग सर चार पांच अप्रैल तक के पेमेंट करते हैं, ठीक है। तो सर हमें करना क्या है, हमें ये बताइए, अगर ये पूरा का पूरा पांच लाख रुपए आउटस्टैंडिंग होता तो पांच में से जो एक लाख है जो इमीडिएटली पे करना है वो तो Current, उसको लेके आपको कोई डाउट नहीं है। जो तीन लाख है वो Non Current, क्योंकि वो आने वाले एक साल में भी पे होगा, इसकी के बारे में कुछ पता नहीं है। आपका पूरा का पूरा डाउट इस एक लाख को लेके है। एक स्टूडेंट के दिमाग में कंफ्यूजन सिर्फ एक पर्टिकुलर पॉइंट को लेके होता है। देखिए आप जो प्रैक्टिकली बोल रहे हैं और जो थियोरेटिकली बोल रहे हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो यही आंसर है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही आंसर है। जो आप बोल रहे हैं वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पूछा जा सकता। प्रैक्टिकली अमाउंट ड्यू तो हो जाएगा इकतीस मार्च को, क्या इकतीस मार्च को आपका क्लाइंट पे नहीं कर सकता? पे तो कर सकता है। तो आज आप अजम्पशन तो यही ले लेंगे कि हाँ भाई दिस इज Current, पर अगर आप बोल, एक बोलते हो कि नहीं सर हम तो पास्ट ट्रेंड चेक कर रहे हैं और पास्ट ट्रेंड में हमने कभी देखा ही नहीं आज तक कि क्लाइंट इकतीस मार्च को पे कर देता है, तो आप Non Current बोल दीजिए। अब इस बात पे क्लाइंट आपके साथ आर्ग्यू कर सकता है, मैनेजमेंट आपके साथ आर्ग्यू कौन करेगा? सिर्फ एक ही जन, मैनेजमेंट। मैनेजमेंट बोलता है नहीं सर आपको तो इसे Current ही दिखाना होगा, तो ठीक है आप मैनेजमेंट लेटर ले लो कि हम इकतीस तारीख को पे कर देंगे, ये अब तो हमने इस मैनेजमेंट लेटर पे डीम करके इसको मान लिया है, बिल्कुल मान्य है, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर में, ठीक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो यही आंसर है, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से this answer will be more than sufficient. अब हम आते हैं हमारे चौथे पॉइंट पे, कैश और cash equivalent are always Current. दो चीजें हमेशा Current होती है। हेल्ड फॉर ट्रेडिंग एसेट, वो भले ही चौबीस महीने बाद क्यों ना बेचे हम, छत्तीस महीने बाद क्यों ना बेचे, ऑपरेटिंग साइकिल है सत्रह महीने का, प्रोडक्ट बिकेगा छत्तीस महीनों में, थर्टी सिक्स मंथ्स में, still current. Something that is held for trading is always current. Something that is cash and cash equivalent is always current. ठीक है, cash and cash equivalent is always current unless the asset is restricted from being exchanged or used to settle a liability for at least twelve months, at least twelve months after the reporting date. आने वाले बारह महीने तक के आप इस एसेट को हाथ नहीं लगा सकते। ये है तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, पर आने वाले बारह महीने तक के आप इस एसेट को हाथ नहीं लगा सकते। सर ऐसा भी होता है? हाँ, देखिए कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के डेफिनेशन के ऊपर हम लोग ज्यादा नहीं जा रहे, but cash and cash equivalent का एक ऐसा एसेट होता है फिक्स्ड डिपॉजिट। फिक्स्ड डिपॉजिट अब क्या होता है, जैसे कि अपन ने कोई बैंक गारंटी देके रखी है, एक्सपोर्ट से रिलेटेड, इंपोर्ट से रिलेटेड, किसी भी रीजन से हमने बैंक गारंटी देके रखी है, या गवर्नमेंट को बैंक गारंटी देके रखी है, कोई तो एक केस हुआ उसके लिए बैंक गारंटी दे दी, तो बैंक गारंटी के लिए बैंक ने बोला सर एफडी कराना पड़ेगा, तो अपन ने एक एफडी करा दी, अपन ने एक एफडी करा दी, और ये बैंक गारंटी दो साल के लिए वाजिब है, दो साल के लिए वैलिड है।
अब आपने ये जो बैंक गारंटी देके रखी है, ये एफडी आप आने वाले दो साल तक तोड़ नहीं सकते। It is cash and cash equivalent but it is restricted, it is restricted from being exchanged और settled for the coming 12 months. आने वाले 12 महीने तक के तो इसको हाथ नहीं लगा सकते, छू नहीं सकते। तो भैया ये Current नहीं हुआ ना, ये क्या हो गया, ये Non Current हो गया। मुद्दा समझ में आया? इसे हम लोग क्या क्लासिफाई करेंगे, इसे हम लोग Non Current क्लासिफाई करेंगे। I hope it is clear, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। So any cash and cash equivalent, cash and cash equivalent are always current irrespective of वो पैसा कब मिलेगा। एफडी 10 साल की है, Current, ठीक है। पर अगर उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन है कि आप इसे सेटल नहीं कर सकते, आप इसको रियलाइज नहीं कर सकते 12 महीने, अगर 12 महीने तक के कर सकते हैं तो फिर ठीक है, पर ये रिपोर्टिंग डेट से देखना है। ये कब देखना है, रिपोर्टिंग डेट से देखना है। तो आइए मैं इसका भी एक आपको एग्जांपल देता हूं। फिक्स्ड डिपॉजिट है जिसका टेन्योर है केस 1 6 महीने Current, 36 महीने Current, ठीक है। 36 months case 3, 36 months but attached to bank guarantee BG valid for 36 months. This is non-current. ठीक है, मैं यहाँ पे ऑपरेटिंग साइकिल भी लिख देता हूँ 7 months. Fourth, 15 months made on 1st December 2019, 1st December 2019 for bank guarantee valid for 15 months. अब अगर मैं रिपोर्टिंग डेट की बात करूं which is 31 March 2020 हमारे इस एग्जांपल में, सर क्वार्टरली रिपोर्ट्स का क्या, इंटरिम रिपोर्ट्स, तो वो भी रिपोर्टिंग डेट होती है, आप उस दिन से देखो। जैसे 31 दिसंबर की रिपोर्टिंग डेट आप उस दिन से देखो ना यार, वो कौन सी बड़ी बात है। तो 31 मार्च 2020 की अगर मैं बात करूं तो इस दिन आपका जो बैलेंस पीरियड है वो बैलेंस पीरियड देखो, जैन फेब मार्च 4 महीने तो खत्म हो गए, 11 महीने हैं, 11 महीने, तो मैं इसे बोलूंगा current because it can be settled within next 12 months from the reporting date, 12 months from reporting date. Clear है कंसेप्ट? ठीक है। तो 31 दिसंबर की अगर आप रिपोर्ट बना रहे हैं तो 31 दिसंबर की रिपोर्ट में तो ये Non Current ही रहेगा। समझ में आया? फिफ्थ वाला point, 16 months made on 1st January 2020 with bank guarantee valid for 16 months, operating cycle 14 months. तो अब अगर मैं रिपोर्टिंग डेट की बात करूं, 31 मार्च 2020, 3 महीने हो चुके हैं, बैलेंस पीरियड है 13 महीने, बैलेंस पीरियड है 13 महीने, बराबर है।
चौथे पॉइंट में नहीं बैठा, 12 months from reporting date, Non Current. 12 महीने के अंदर अंदर अगर कोई भी अमाउंट रियलाइज होता है तो वो Current होता है, उसमें भी नहीं बैठा, 13 महीने बाद मिल रहा है। पहला पॉइंट, अगर ऑपरेटिंग साइकिल से कम है तो Current, अदरवाइज Non Current. वहां भी रियलाइज वर्ड यूज हुआ है, वहां भी रियलाइज वर्ड यूज हुआ है। Try to understand this is Current as per point one. Actually उसमें एबीसीडी लिखा है तो यहाँ पे ए लिखना चाहिए मैंने, but yes this is, uh, within operating cycle, within operating cycle. मैंने कोशिश किया है कि जितने ज्यादा एग्जाम्पल से मैं आपको इस कंसेप्ट को समझा सकूं, मैं इस कंसेप्ट को आपके साम-, लोगों के सामने क्लियर करूं, ठीक है। I hope यहां तक के पूरा का पूरा क्लियर होगा। ये हुआ हमारा एसेट साइड और अब हम मूव करेंगे लायबिलिटी साइड पे। So coming back to the notes, कुछ क्वेश्चंस है, कुछ एग्जांपल्स है, आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ ऑपरेटिंग साइकिल के बारे में दिया हुआ है, कुछ चीजें और दी गई है। मैंने ऑलमोस्ट कंसेप्ट्स कवर कर लिया, मतलब अभी उसके पीछे टाइम देके कोई मतलब नहीं है। Coming down to current liabilities, an asset shall classified to be liability to be current when expects to settle the liability in normal operating cycle. Point is same. Hold the liability primarily for trading, trading purpose से related liability है, creditors वगैरह। Liability is due to be settled within 12 months from reporting date. ये तीन पॉइंट मैं आप लोगों को समझा चुका हूं, ठीक है। आ, ये ऊपर के दो क्वेश्चन देख लीजिए। इन्वेंट्री और trade receivable of X are normally realized in 15 months, so this becomes operating cycle. How should you classify them? We will classify them as current. B Limited produce aircraft. Length of time between first purchase of raw material to make the aircraft ready for complete delivery is 9 months. Company received the payment in 7 months. So 9 and 7, 16 is the operating cycle. How will you treat both debtors, creditors? Current. So these are the type of question that are asked in exam. मतलब मैं तो आपको बहुत डिटेल गाइडलाइन तक के लेके चला गया हूँ, यहाँ पे एग्जांपल एकदम बच्चों वाले। डी वाला point very important to be marked and to be understood and understand it very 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 carefully. It does not have an unconditional right, मतलब it has a conditional right हो सकता है, मैं उसको बोलूं it does not have unconditional right, मतलब it has conditional rights. To defer the settlement of the liability at least 12 months from the reporting date, from 12 months from the reporting date. मैं एग्जांपल पे आता हूं, आगे भी पढ़ेंगे। Terms of the liability that could at the option of the counterparty, at the option of the counterparty result in settlement, result in settlement by issue of equity instruments do not affect the classification. वो सेटलमेंट कैसे करेगा? काउंटर पार्टी यानी अदर पार्टी, वो सेटलमेंट इक्विटी में करेगा या वो कैश देके सेटल करेगा, इस बात से फर्क नहीं पड़ता। पर क्या उसके पास डेफर करने का अधिकार है, इस बात से फर्क पड़ता है, बराबर है। एक अधिकार मेरे पास है, एक अधिकार दूसरों के पास है। It does not have unconditional right to defer the settlement of the liability at least 12 months after the reporting date, ठीक है।
मैंने एक लायबिलिटी लेके रखी है, मैंने एक लायबिलिटी लेके रखी है, लेट से मैंने आपसे लोन लेके रखा है, मैंने आपसे लोन लिया और मैंने आपको बोला देखो मैं ये लोन तुम्हें बारह महीने के अंदर अंदर लौटा दूंगा, ठीक है। अगर नहीं लौटाया तो क्या, तो मैं आपको इक्विटी दे दूंगा, मैं मेरी कंपनी की इक्विटी दे दूंगा, मेरी company education tree private limited, मैं उसकी इक्विटी दे दूंगा, ठीक है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। आ, वो वाला पॉइंट सेकंड वाला पॉइंट था जो इक्विटी क्लासिफिकेशन मैंने आप लोगों को बताया। अगर नहीं दिया तो क्या, मैं आपको मेरी कार दे दूंगा, सेटलमेंट हो रहा है, चलेगा। बट सपोज कीजिए कि मेरे पास डेफर करने के राइट्स है, और ये डेफर करने के राइट ना बहुत अच्छे से समझना, मेरे पास डेफर करने के राइट है which is unconditional, no condition attached. मैंने आपको बोला कि मैं आपको पैसे बारह महीने के अंदर अंदर लौटा दूंगा, आपने मुझे ग्रेस पीरियड दिया, ठीक है, बारह महीने, बारह महीने इंटरेस्ट के साथ लौटाऊंगा। बारह महीने में आप मुझे एक महीने का ग्रेस पीरियड दे रहे हैं, plus one month, plus one month without interest, it is not subject to any condition. मतलब मैं ग्रेस के लिए ऑप्ट करूंगा तो मुझे ब्याज देना पड़ेगा, आपने ऐसा नहीं बोला, आपने मुझे सिक्योरिटी सेफ्टी पर्पस के लिए दिया, ठीक है, बारह महीने, आप ये बारह महीने के बाद आने वाले एक महीने के अंदर अंदर ये पेमेंट को रिलीज कर देना। अगर बारह महीने बाद एक महीने में आपने पेमेंट रिलीज नहीं किया तो हम आपके ऊपर ब्याज लगाएंगे, पेनल्टी लगाएंगे, सारी की सारी बातें उसके बाद। So now the point is कि मैं आपसे लाइबिलिटी लेके बैठा हूं और वैसे तो बारह महीने का पीरियड है, पर मेरे पास डेफर करने का राइट है and that right is unconditional, मैं उसे तेरह महीने कर सकता हूं। और ऐसा क्लॉज होता है बहुत सारे बिजनेसेस में, प्रैक्टिकली आप ये क्लॉज देखोगे, I have the right to defer and I can defer it by one month, let's say, तो थर्टीन मंथ्स तक का पीरियड है। Now should I classify it as current and Non Current? Now the basic point is, मैं यहाँ पे लाइबिलिटी को सेटल बारह महीने में नहीं कर रहा, मैं लाइबिलिटी को तेरह महीने में सेटल कर रहा हूं। अब आप बोलोगे सर आप तो कर सकते हो बारह महीने में, कर तो सकता हूं, पर मुझे समय तो तेरह महीने का दिया है। ऐसे तो आप बुक्स में कोई भी लाइबिलिटी की बात बताओ, मैं तो अगले दिन पे कर सकता हूं, पर टर्म्स क्या बोलते हैं? टर्म्स बोलते हैं कि पेमेंट बारह महीने में करना है और मेरे पास जिसने लाइबिलिटी लेके रखी है, सामने वाली पार्टी नहीं, जिसने लाइबिलिटी लेके रखी है, he has unconditional right to defer, unconditional right to defer. Let's try to understand. There is a liability holder and there is asset holder, बराबर है, एक जिसने लोन दिया, एक जिसने लोन लिया, ठीक है। पहला case unconditional right, unconditional right किसके पास है? लायबिलिटी होल्डर के पास। तो ये Current है या Non Current? ये हो गया Non Current, ट्वेल्व मंथ से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। Unconditional right to defer at least twelve month, यानी कम से कम बारह महीने के ऊपर डेफर करने का राइट है, है ना यार, तेरह महीने। मुझे वैसे तो पेमेंट बारह महीने के अंदर देना है, पर मेरे पास राइट है, मैं उसे और एक महीना डेफर कर सकता हूँ पेमेंट को, ठीक है। ये क्रेडिटर्स के लिए भी होता है, वैसे आपको पेमेंट बारह महीने में देना हो सकता है, तेरह महीने तक के भी सामने वाला कुछ बोलता नहीं है, लेट्स से आप उसे एक महीना और एक्सटेंड कर सकते हो। So this is unconditional right. Suppose कीजिए कि unconditional right एसेट होल्डर के पास है, which is very common, मतलब जिसने लोन दिया है वो तो कितना भी डेफर कर सकता है पीरियड। ऐसे में this is current for liability holder, for liability holder. और एसेट होल्डर के लिए क्या? एसेट होल्डर के लिए तो एसेट्स का डेफिनेशन लगेगा, और एसेट्स के डेफिनेशन में कहीं पे भी ऐसा डेफरमेंट वाला पॉइंट नहीं है, तो वहां पे तो ये Current ही रहेगा, क्यों बारह महीने के अंदर रियलाइज होने वाला पैसा Current ही रहेगा। ठीक है, सो अनकंडीशनल राइट अगर लाइबिलिटी होल्डर के पास है तो ये Non Current हो जाएगा, अगर होल्डर के पास है तो it does not matter. हम लाइबिलिटी होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं हमेशा। ठीक है, तीसरा कंडीशनल डेफरमेंट है। ये पॉइंट तो आप लोगों को सबसे कॉमनली समझना चाहिए। बैंक ने आपको लोन दिया, बारह महीने में आपको पेमेंट करना है, अभी कोरोना में भी हुआ ये चीज, आप इस पेमेंट को डेफर कर सकते हैं, आप इस पेमेंट को डेफर कर सकते हैं। एक काम कीजिए, अभी पे मत कीजिए, बारह महीने बाद पे कर देना, अभी मत पे कीजिए, बारह महीने बाद पे कर देना। You have the right to defer it beyond twelve months. Bank आपको बोल रही है आप कर सकते हैं, आपको अलाउ कर रहे हैं हम लोग, पर सीधी बात है उसके ऊपर इंटरेस्ट ले लेगी। इंटरेस्ट फ्री है क्या? इंटरेस्ट फ्री नहीं है। आपके पास ऑप्शन है, आप ऑप्शन एक्सरसाइज कर लो, subject to condition that you will have to pay interest, subject to condition that you will have to pay interest. Current या Non Current? Current या Non Current? इसे Non Current बोलेंगे, इसे Non Current बोलेंगे, ये Current नहीं हो सकता, कंडीशनल डेफरमेंट है ना। So this is a very common point. जैसे कि आपके पास सीसी की लिमिट है पांच लाख रुपए की, बैंक बोलती है आप इस सीसी की लिमिट को छह लाख कर दीजिए। अच्छा सीसी जाने दो, टर्म लोन लेके रखा है, पेमेंट एक साल बाद करना पड़ता है, वो बोलते हैं टर्म लोन को आप एक्सटेंड कर सकते हैं, अगर आपको एक साल में पेमेंट नहीं करना आप आगे जाके हम लोगों को पे कर दीजिए, हमको वो भी चलेगा। तो वो लोग बोलते हैं नहीं सर बिना किसी कंडीशन के, आप बस बोल दो हमको। अरे बोल दो हमको मतलब क्या ब्याज नहीं लगाओगे? अरे ब्याज तो लगाएंगे ना, तो कंडीशनल हो गई। कंडीशन क्या हो गई यहाँ पे? Interest. So if you have the right to defer subject to interest, subject to interest, it is a considered to be non-current in nature. But if it is unconditional right to defer, unconditional मतलब आपको पेमेंट अभी नहीं देना, मत दो, बाद में दे देना, और अपने पास है ऑप्शन, तो ऑब्वियसली बात है सामने वाला एक्सरसाइज करेगा ही करेगा, तो that is considered to be non current in nature. ठीक है, तो ये फोर्थ वाला पॉइंट ना बहुत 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 अच्छे से समझ लेना, क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, इसीलिए मैं बहुत ज्यादा केयरफुल हूँ, बहुत ज्यादा कॉशियस हूँ इस कंसेप्ट को लेके। ये सारे के सारे कंसेप्ट के बाद एक सबसे गजब, सबसे जबरदस्त वाला जो क्वेश्चन है जो इंस्टीट्यूट पूछता है, और अब हम इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टेन पे जंप कर ले रहे हैं, this is also known as carve out. तो आ, मतलब आईएफआरएस से हम अलग चल रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे हो क्या रहा है इसको समझने की कोशिश करते हैं। टर्म लोन लिया गया लेट से दस करोड़ रुपए का। ये दस करोड़ रुपए के टर्म लोन के साथ कई सारी कंडीशंस आई कि आपको मंथली डेटर स्टेटमेंट देना पड़ेगा, मंथली स्टॉक स्टेटमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा, इंटरेस्ट जो है ना हर महीने ड्यू होगा और आपको इंटरेस्ट हर महीने की सात तारीख तक के पे कर देना है। आपको हमें बैंक गारंटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, डेटर्स डायरेक्टर्स गारंटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, मिनिमम आपके स्टॉक को इतना मेंटेन करना पड़ेगा, एसेट की वैल्यू हमेशा मेंटेन रखनी पड़ेगी, ऐसी कई सारी कंडीशंस रहती है। And if there is a violation of condition, if there is a violation of condition, ये लोन इमीडिएटली रीपेबल बन जाता है। ठीक है, वेट अ मिनट, सॉरी। ये टर्म लोन के पीछे आपको हमेशा सिक्योरिटी 8 करोड़ रुपए की मेंटेन करनी है। Let's say on 31st March 2020 security is not maintained, आपने मेंटेन नहीं किया इस सिक्योरिटी को, ठीक है, and hence loan became immediately repayable. Loan became immediately repayable. आपकी तरफ से डिफॉल्ट हुआ है। डिफॉल्ट कब हुआ? 31 मार्च के पहले, इस फाइनेंशियल ईयर रिपोर्टिंग डेट के पहले आपकी तरफ से हो गया था default. Let me change this date, let me change this date to 28 Feb 2020। थोड़ा एक महीने का क्वेश्चन रखते हैं अपन दूसरी बातों को समझने के लिए। अब हुआ क्या, हो गया, बैंक ने आपको नोटिस दे दिया कि भैया ये पेमेंट इमीडिएटली करो क्योंकि आपकी सिक्योरिटी की वैल्यू कम हो गई है। हम गए बैंक के पास, मैनेजर के पास रिक्वेस्ट लेके, अरे सर ऐसा मत कीजिए, इमीडिएटली रिपेबल क्यों कर देते हैं? उन्होंने बोला ठीक है, आप एसेट को मेंटेन कर लो, सिक्योरिटी को मेंटेन कर लो, हमको कोई दिक्कत नहीं है। No, this is normal trend, India में होता है यार। इंडिया में इंटरेस्ट का सर्व एक हफ्ते के अंदर अंदर नहीं होता, 10-15 दिन में हो जाता है। तो ठीक है, क्या लोन को रिपेबल करके बैंक एकदम स्ट्रिक्ट हो जाएगी? नहीं यार, तुमको तो पे करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं होता, बैंक मान जाती है। फिर उसके बाद में आप जो भी आपने डिफॉल्ट किया उसको आप सुधार दो। तो यहां उन्होंने वापस से सिक्योरिटी को मेंटेन कर लिया, ठीक है। So security was maintained again to original condition, case 1, before confirmation of financial statements. तो आपको मेरी हैंडराइटिंग को लेके प्रॉब्लम हो सकती है। Case 1 is before confirmation of financial statements, यानी कि क्या Indian accounting standard 10 events occurring after the balance sheet date का पीरियड, कि रिपोर्टिंग डेट के बाद, इससे पहले कि आपके ऑडिट स्टेटमेंट्स कंफर्म हो जाए, ऑडिट कमेटी कंफर्म कर ले, इस दौरान अगर किसी भी तरह के कोई एडजस्टमेंट्स होते हैं, इस दौरान किसी भी तरह के एडजस्टमेंट्स होते हैं तो वो एडजस्टिंग इवेंट कहलाते हैं, जो 31 मार्च के पहले से रिलेटेड है। तो यहाँ हुआ डिफॉल्ट, तो डिफॉल्ट तो हम बैंक के पास गए, सर क्या करना है, तो उन्होंने बोला सिक्योरिटी मेंटेन करा दो, हमने मेंटेन कर दिया, और मेंटेन करा के उन्होंने बोला चलो ठीक है माफ, माफी दे दिया उन्होंने हमको माफी। अब भैया जब माफी दे दियो तो इसके ऊपर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए? हम बोलते हैं हाँ लगना चाहिए। तो देयरफॉर हम इसे बोलेंगे non current classification. Non current classification default हुआ है 31 मार्च को, इमीडिएटली रिपेबल है, पर रिपोर्टिंग डेट के बाद, इससे पहले कि बैलेंस शीट कंफर्म होती, हमने सिक्योरिटी मेंटेन कर ली थी और बैंक ने हमें माफ कर दिया था, तो we are going to show it in our balance sheet as Non Current. ये पॉइंट इसीलिए डाला गया क्योंकि उन्होंने बोला कि सर इंडिया में ये बहुत कॉमन है, इंडिया में ऐसे डिफॉल्ट्स होना बहुत कॉमन है, तो अब अगर हम लोग ऐसे हर डिफॉल्ट को मान के सारे के सारे लोन्स को Current कर देंगे ना, तो 70% ऑफ the financial statements के अंदर में ये सारे के सारे लोन्स Current क्लासीफाई होंगे। सर दिक्कत हो जाएगी, बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, शेयर होल्डर्स का भरोसा उठ जाएगा, ये सब चीजें नहीं कर सकते हैं। India is not prepared for this. पर IFRS ये बोलता है कि डिफॉल्ट हुआ है, भले ही बाद में रेक्टिफाई हो गया हो, भले ही बाद में रेक्टिफाई हो गया होगा, does not matter, Current classification तो करना ही पड़ेगा। So IFRS is a bit strict, हम लोग इसके अंदर में कार्व आउट लेके चलते हैं। बट अगर मैं इसी कंसेप्ट को केस 2 पे लेके जाऊं, case 2 is after confirmation, after confirmation of financial statements, हम इसे क्लासिफाई करेंगे Current. हम इसे क्या क्लासिफाई करेंगे? हम इसे क्लासिफाई करेंगे Current. समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? क्योंकि रिपोर्टिंग डेट के बाद डिफॉल्ट को ठीक किया गया। So this is something that is very commonly asked. Exam में क्या क्वेश्चन पूछा जाता है वो देखते हैं, वो तो ऑल टुगेदर अलग है, ऑल टुगेदर कंसेप्ट ही अलग है उसका। तो अब हम उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, उस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। तो आपके नोट्स में इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 के अंदर पेज नंबर 2.62, 2.62 क्वेश्चन नंबर 2। अब ये कार्व आउट है इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 से रिलेटेड, पर इसका क्वेश्चन आपके मॉड्यूल के अंदर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 में दिया हुआ है। Let's try to understand this. December 2 X X one, entity entered into a loan agreement with a bank. The loan is repayable in 3 equal annual installments. 3 equal annual installments starting from December 2XX5, यानी आज से 4 साल बाद, यानी Non Current. One of the loan covenant is that amount equivalent to loan amount, जितना लोन है उतने ही अमाउंट का equivalent should be contributed by promoters. जितना हमने लोन दिया उतना ही पैसा प्रमोटर्स से भी आना चाहिए। हमने आपको 1 करोड़ का लोन दिया, आप भी 1 करोड़ रुपए प्रमोटर्स से भी लेके आइए, ठीक है। बाय उन्होंने डेट दिया है 24 मार्च 2XX2, 24 मार्च तक ये पैसा आ जाना चाहिए। फेलिंग विच, अगर आपने फेल हुआ, loan will be pay repayable on demand. समझ गए? 24 तारीख तक इतना पैसा ला दीजिए, नहीं लाया तो आपका लोन रिपेबल हो जाएगा on demand. 24th March entity is not been able to get the contribution, ला ही नहीं पाए यार आप तो कंट्रीब्यूशन को, समझ गए? Not been able to get the contribution. On 25th March 2XX2 entity, अब देखिए डिफॉल्ट हो गया, डिफॉल्ट हो गया, 24 तारीख को डिफॉल्ट हो गया। डिफॉल्ट होने के कारण लोन इमीडिएटली रिपेबल हो गया, इमीडिएटली रिपेबल हो गया यानी क्या हो गया ये Current. Current. Entity approach the bank and obtained a grace period up to 30th June to get the promoters contribution. आप ग्रेस मांगने गए बैंक के पास कि प्लीज हमें ग्रेस दीजिए, बैंक ने बोला चलो ठीक है, वार्निंग दे रहा है बैंक, आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन 30 जून तक लेके आ जाओ, आप इस डिफॉल्ट को सुधार दो, आप 30 जून तक प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ जाओ, आप इस डिफॉल्ट को सुधार दो। मेरे हर वर्ड को अच्छे से ध्यान से सुनना, हम आपको माफ कर देंगे, हम क्लासीफाई कर देंगे, हाँ यार ठीक है लोन Current है, Non Current है, Non Current है, ठीक है।
The bank cannot demand immediate repayment during the grace period. The annual reporting year ends 31st March. On 31st March 2XX2 आप इस लोन को कैसे क्लासिफाई करेंगे? आप में से कई लोगों का आंसर होगा, आप में से कई लोग मुझे आंसर दे देंगे कि सर ये तो Non Current हो गया। मैंने पूछा क्यों? बोले देखो सर डिफॉल्ट हुआ 31 मार्च के पहले हुआ। मैंने कहा हाँ। सर आपने 30 जून तक का टाइम दे दिया, 30 जून तक के प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेना है, हाँ, तो आपने उस डिफॉल्ट का पीरियड को एक्सटेंड कर दिया। मैंने कहा हाँ। सर जब एक्सटेंड कर दिया है तो फिर तो हो गया ना Non Current, डिफॉल्ट को सुधार दिया गया है, डिफॉल्ट को सुधारा नहीं गया है। बताओ ये डिफॉल्ट सुधरेगा कैसे? ये डिफॉल्ट तब सुधरेगा जब वो पैसा मिल जाएगा। अगर वो पैसा नहीं मिलेगा तो ये डिफॉल्ट नहीं सुधरेगा। पॉइंट समझ में आ रहा है? प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन आ गया तो डिफॉल्ट सुधरेगा, तब तक ये डिफॉल्ट सुधरेगा नहीं। डिफॉल्ट को उन्होंने बोला ठीक है हम 30 जून तक तुमसे पैसे नहीं मांगेंगे, पर 30 जून के बाद भी आपने डिफॉल्ट नहीं सुधारा तो पैसे मांगेंगे कि नहीं मांगेंगे? बिल्कुल मांग सकते हैं। अरे आपने प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन इस दौरान दे दिया होता तो मैं बोलता कि ये Non Current हो गया, यहां तो सिर्फ ग्रेस पीरियड लिया गया है। Right now the loan is current. अगर क्वेश्चन में आगे लिखा रहता कि यस रिपोर्टिंग डेट के यानी अप्रूवल के पहले, अप्रूवल के पहले ये प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन ला दिया गया और इस डिफॉल्ट को माफ कर दिया गया, अभी तक के डिफॉल्ट माफ नहीं किया, उन्होंने आपको टाइम दिया है, वार्निंग दिया है, 30 जून तक पैसा लाओ, ठीक है ना, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। तो अगर पैसा ला दिया ऐसा क्वेश्चन बोलता ना तो मैं बोल देता ये Non Current है, पर आपने तो लाया ही नहीं यार अभी तक के Current क्लासिफिकेशन, समझ गए? Assume that in anticipation that it will not be able to get promoters contribution, यानी पहले से इनको पता था ही नहीं ला पाएंगे। Feb 2XX2 they approached for compliance date to be extended by 30 जून। तो फरवरी में ही देखो 24 मार्च का डेट था, 24 मार्च तक पैसे लाना है। अब आपको पता था आप नहीं ला पाओगे, आप बैंक के पास गए, मैनेजर को बोला सर सर नहीं ला पाएंगे हम 24 मार्च तक, एक काम कीजिए आप 30 जून तक का समय दे दीजिए। बोले ठीक है ले लो 30 जून तक का समय। अब Current है या Non Current? अब आप में से कई लोग बोलेंगे सर Current, ये 30 जून के बाद तो पे करना पड़ेगा, और बोला भी नहीं है क्वेश्चन में कि पैसे ला दिए गए। यहां आप फिर गलत है, क्यों? पहला डिफॉल्ट होगा तब जाके चेक करेंगे ना, यहां तो डिफॉल्ट ही नहीं हुआ। डिफॉल्ट तब होता जब 24 मार्च तक के पैसा ही नहीं आता, यहां तो आप फरवरी में ही बैंक के पास चले गए और बैंक ने एक्सटेंशन दे दिया, तो 31 मार्च के पहले डिफॉल्ट ही नहीं हुआ। अरे डिफॉल्ट होगा तब तो कुछ होगा ना, आपने पहले ही एक्सटेंशन ले लिया, तो यहां तो क्लासिफिकेशन Non Current ही रहेगा। This is the question that is asked in the exam. Clear? आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। Company A has taken a long term loan from B. Breach of, नहीं नहीं नहीं, ये उससे रिलेटेड नहीं है। ठीक है, ये उससे रिलेटेड कंसेप्ट नहीं है, ये थोड़ा सा अलग है, पर हाँ काइंड ऑफ सिमिलर है, आप एक बार गो थ्रू कर सकते हैं। यहां तक के हम लोग ये जो particular concept of current Non Current split और ये जो कार्व आउट था, इस पूरे के पूरे कंसेप्ट को यहाँ पे एंड करते हैं। चलिए, thank you, all the best.